पूरा ये टेबल पे प्रिंट कियावा काम है यहां पर आप देखेंगे बटनस दीवेये हैं फ़ैब्रिक के पूरे बटनस बने वायँ है त्लिस मिलने वाली ए छोटा सा पेटन यहां पे दिया वाई जैसे आप देख पा हुआ है यह बात करूं नीचे की साइड आप देखेंगे कैमरिक का बोडर लगा हूए पूरा ये कैमरिक का बोडर है नेट के उपर इसमें आप देखेंगे 3-pice concept है ये पूरा उपर की टोप बनावा है थोड़ा लॉंग टॉप दिया वाँ है इसमें और नीचे इसमें जो दिया वाँ है इसमें और पूरा डिजितल प्रिंट का कंसरेटHHH है यह गरारा-शरारा इस्टैल به बना वाँ है साथ में फोईल भी किया हुआ है प्रिंट के साथ आप देख पाने हैं पूरा फोईल किया हुआ है उपर की साइड आप देखेंगे यह जो नेकलेस का पेटर्न बनावा पूरा एम्रोड रिवर का कॉंसेप्ट है और इसमें जो दूपत्ता दिया है डिजिटल प्रिंट का जोर्जेट बेस का दूपत्ता है डिजिटल प्रिंट है पूरे पीस पे नमस्कार दोस्तों मैं महुईत अजमेरा अजमेरा फेशन सुरसे दोस्तों एक बार फिस से आपका स्वागत करता हूँ अजमेरा फेशन के यूट्यूब चैनल पे तो दोस्तो आज आपके लिए टोटली जो प्रोड़क हम लोग कवर करने वाले हैं टोटली कूर्टीज का कलेक्शन है उसमें भी स्ट्रेट कर्ट और अनारकली कर्ट की जो कूर्टियां आती हैं सारा वो ही कलेक्शन आज आपको मैं दिखाने वाला हूँ ऐसे तो कूर्टीज में बहुत सारा कलेक्शन है दोस्तों स्ट्रेट कट हो गया गेरे स्टाइल में हो गई उसमें भी पैंट खेजाद पलाजों के साथ दोती के साथ हो गया उसके अलावा अगर मैं बात करूँ प्यर कॉंसेप्ट हो गए पिछे आप देख पा रहे हैं दुपट्टे के साथ थ्री पीस का कॉंसेप्ट हो गया तो इस टाइप से बहुत सारे कूटीज में कलेक्शन अवेलेबल है मैं आज जो कवर करने वाला हूँ स्ट्रेट कट और अनारकली कट का कॉंसेप्ट आपको दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हेंडवर के कॉंसेप्ट से केटलोग पीस है जैसे आप देख पाना है स्ट्रेट कट में है प्योर रियोन फेब्रीक है बहुत स्मूथ फेब्रीक आप देखेंगे और इसमें दोस्तो जो कॉंसेप्ट दियावा है जैसे आप देख पाना है टोटली हैंडवर का पूरा कॉंसेप्ट बनावा है स्रिक्वेंस और मोती का इसमें काम कियावा है एकदम फिनिशिंग के साथ पूरा वर्क कियावा है आप देख पाना है स्लीव एकदम सिंपल सोबर दी है स्टेट कट में है लेंथ वगेरा दोस्तो आप देखेंगे पूरा आपको लेंथ वगेरा वेवस्तित मिलने वाली है उसमें जो आप बटन देखेंगे दोस्तो पूरा बटन स्टिच किया है एकड़म शांदार क्वालिटी के बटन यूज किये हैं अगर इसमें दोस्तो साइज की बात करूं जैसे आप देख पारें है एल साइज का पीस है इसमें एल एक्सल डबल एक्सल यह सारी साइज अविलेबल देती है इसके लाव भी त्री एक्सल फूर एक्सल अगर आपको रिक्वार्मेंट रहता है तो हम लोग में टू ओर करते हैं तो दोस्तों यह केटलोग पीस है केटलोग की बात करूं तो सिक्स पीस का कॉंसेप्ट आपको मिलने वाला है जिसमें टूटली अलग कलर और वर्क का जो कॉंसेप्ट है टूटली अलग मिलेगा जैसे आप देख पा रहे हैं यह देखिए पूरा हर एक पीस में आपको अलग वर्क का कॉंसेप्ट मिलेगा अलग कलर मिलेगा देखे केटलोग का नाम है रिर्स दोस्तों अगर आपको ये product पसंद आ रहा हो तो अब रिर्स करके हमें order कर सकते हैं आपको ये PDF में भी मिल जाएगा photo अगर आपको देखना हो अगर आपको वीडियो को लिंग करके भी देखना हो तो दोस्तो वो facility भी हमारे यह आवेलेबल है तो दोस्तो चलते हैं next catalog की और next catalog भी handwork concept का है इसमें जो fabric लिया है दोस्तो rayon sluff fabric है इसमें आप देखेंगे self की design बनी ही है totally और handwork बहुत sober handwork किया है दोस्तो यह आप देख पाने होंगे चोटी चोटी बुट्टियों की इसमें design बनी हुए जो shining कर रही है इसके बारे में दोस्तो थोड़ा सा बताना चाहूँगा यहां back side आप करके देखेंगे तो आपको idea लगेगा कि print नहीं है fabric के अंदर ही पूरा design concept दिया है स्ट्रेट कट में यह concept है हैंडवर का concept है sleeves में bell sleeves दिया हुआ है plates का पूरा design बना हुआ है age usual sizes आपको सारी हैं पर मिल जाएगी यह जो catalog है इसका नाम है look at me इसमें जो concept दिया हुए दोस्तो आठ पीस का concept है eight piece आपको मिलेगा totally different color different handwork का concept देखें तो इस टाइब से यह catalog का concept दिया हुआ है दोस्तो लास्ट में आपको catalog की packing भी नचर कर रहा हुआ किस टाइब की आपको catalog की packing मिलने वाली है next piece की और चलते है next जो है यह भी catalog piece है जैसे मेरे पीछे dummy में लगा हुआ है handwork concept के साथ दुपट्टा साथ में इसमें दिया हुआ है two piece का यह concept है इसमें color matching और भी available है दोस्तों यह देखें इसमें जो sleeves दिया है तोड़ा सा cut page pattern sleeves का दिया हुआ है full handwork का इसमें काम किया है same straight cut का यह concept है इसमें जो दुपट्टा दियावा इस टोल concept भी आप इसको बोल सकते हैं देखें जैकाइड की बुरी design है जैकाइड का दुपट्टा इसमें दियावा फोर साइड लटकन आपको इसमें मिलने वाली है इसमें भी दोस्तों बहुत सार color available है sizes available है यह सारी जानकारी अगर आपको लेनी हैं तो हमारे contact नंबर पर आप call कर सकते हैं या वोट्टाप कर सकते हैं दोस्तों चलते हैं next concept की और next जो concept है थोड़ा सा अनार कलाई pattern इसको बोल सकते हैं नीचे घेरा आपको ब्रोड मिलेगा इसमें जैसे आप देख पा रहे हैं दो मीटर का घेरा है और फूल पीस में foil concept का का काम किया है दोस्तों print के साथ foil का अलग concept है बहुत अच्छा trend में चलता है foil concept आप देख पा रहे हैं पूरे पीस में आपको foil का काम मिलेगा नीचे आप देखेंगे bottom में भी back side भी आपको दिखाना चाहूंगा पूरा foil का का काम किया है जिसे आप देख पा रहे हैं पीस में इसमें accessories वगेर आप देखेंगे buttons जो देख रहे हैं standard quality की accessories यूज की भी है और sleeves आप देखेंगे दोस्तों next चलते हैं अगले product की और cotton fabric पे फिर से foil work का काम बहुत sober taste है जिसे आप देख पा रहे हैं आप देखेंगे इसमें धेरा देखेंगे अनार कली concept इसको बोल सकते हैं कम से कम 3 मीटर से ज़्यादा का घिरब बना हुआ है आप उपर की side देखेंगे इसमें पूरा embroidery work क या फिर print किया हुआ है इतनी finishing से इतना काम किया हुआ है तो यह पूरा जो पेस देख रहे हैं पूरा handwork machine का काम है एंब्रोड रिवर का इसमें belt concept साथ में दिया हुआ है दोस्तों इसमें जो foil का concept आप देख रहे हैं इधर अलग foil किया हुआ है अलग design का बीच में अलग foil है बेक साइड भी आपको पूरा foil का काम मिलने वाला है दोस्तों इसमें भी sizes and color बहुत सारे available है चलते हैं next product की ओर प्रोड़क्ट है printed concept है जैसे आप देख पा रहे हैं cotton fabric पे है पूरा यह टेबल पर प्रिंट किया हुआ काम है यहां पर आप देखेंगे बटन्स दिये में हैं fabric के पूरे बटन्स बने में स्टाइलिस बटन है स्लीव आप देखेंगे प्रिंटेड आपको स्लीव मिलने वाली है चोटा सा पेटन यहां पे दिया वाए जैसे आप देख पा रहे है और bottom की अगर बात करूं नीचे की साइड आप देखेंगे camera का बोडर लगावा है पूरा यह camera का बोडर है नेट के उपर तो इस टाइप से यह concept बनावा है दोस्तों उसमें भी डिजाइन कलर आपको और बहुत सारे मिल जाएंगे back side भी full printed आपको मिलने वाला है तो इस टाइप के भी और बहुत सारे concept अवेलेबल है next जो दिखा रहा हूं दोस्तों cotton slub के उपर embroidery का काम है bottom में आप देखेंगे इस cut में print concept, cut page concept लियावा है यह पी अनारकली concept है जैसे आप देख आ रहे हैं पूरा page बनावा है embroidery work का sober color है नीचे आप देखेंगे printed का पूरा cut page का concept लियावा है उसमें foil का concept कियावा है तो इस टाइप से यह concept है इस टाइप के भी दोस्तों बहुत सारे concept अवेलेबल है इसके लाओ भी बहुत सारी वेराइटी है दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा थोड़ा speed में आपको product दिखाता हूँ यह देखेंगे आपको कोटन प्योर कोटन के उपर पूरा केमरिक बोर्डर और एंब्रोडरी वर्क का काम किया वाया है इसमें जो आप देखेंगे गरारा शरारा स्टाइल का वाइट कोंट्रास्ट कलर थोड़ा था fancy कलर इसकी मेचिंग है जैसे आप देख पा रहे हैं यलो और वाइट कलर की मे लेबल है नेक्स प्रोड़क्त दिखाता हूँ लाश्क प्रोड़क्त है जैसे आप देख पारे हैं आज की वीडियो के लिए इसमें आप देखेंगे थ्री पीस कॉंसेप्ट है ये पूरा उपर की टोप बनावा है थोड़ा सा लॉंग टोप दियावा है इसमें और नीच का पेटन बनावा पूरा एंब्रोडरी वर का कॉंसेप्ट है और इसमें जो दूपट्टा दियाओ है डिजिटल प्रिंट का जोड़ेट बेस का दूपट्टा है डिजिटल प्रिंट है पूरे पीस पे और फोर साइड आपको इस टाइप की जालर मिलेगी सो दोस्तों कू क्षिंट के साथ आपको फोटो मिलेगा जो एक कोंबो रेता है 10-piece, 8-piece, 6-piece का उसका पूरा केटलोग बनके मिलेगा तो सारी चाइज आपको व्यो बिखर मिलने वालेदे दोस्तों जो केटलोग में बता रहा हूं उस टाइप से आपको पूरा केटलोग मिलेगा जैसे चलेगा कि वहां प्रोड़क्ट पहुंच गया है तो दोस्तों हमने इसके लिए पूरा ट्रांसफोर्ट डिपार्टमेंट बना रखा है आप जब भी प्रोड़क्ट परचेज करते हैं यहां से प्रोड़क्ट आपका सलेक्ट होने के बाद में डिस्पेज डिपार्टमेंट में चला जाता हैं वहान से ट्रांसपोर्ट में आपकी बूकिंग करवा दी जाती है वो number देखके आप transport से contact कर सकते हैं कि sir इस number का parcel आपके पास पहुँचा है या नहीं पहुँचा है दोस्तो अगर ये inquiry करने में आपको कोई दिक्कत हो रही हो तो हमारे transport inquiry number पे आप call कर सकते हैं वहाँ से सारी detail आपको share की जाएगी आपको ये भी बताया जाएगा कि कितने दिन में parcel पहुचने वाला है कब आपके पास पहुचेगा तो दोस्तो प्रोड़क्त ओनलाइन परचेज कीजिए या ओफलाइन परचेज कीजिए कहीं भी आपको कोई issue नहीं आने वाला है कोई भी चीज की inquiry हो तो हमारे दिये गए contact number पर आप call कर सकते हैं वार्टसअप कर सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही चैनल को subscribe करना ना भूले बेल आइकन को जरूर दबाईएगा नेक्स्ट वीडियो जो भी upload होगा आपको notification आप तक पहुचेगी कर दो आपको आपको